आटिफिशल स्वीटनर से हार्ट अटैक का खतरा बढ़ सकता है। स्टडी एनबीटी न्यूजडेस्कमोटापे या डायबीटीज से पीड़ित लोग मिठास के लिए लंबे समय से आर्टिफिशियल स्वीटनर का इस्तेमाल करते रहे हैं। समर्थक इसे स्वास्थ्यवर्धक मानते रहे हैं और कहते हैं कि इससे ब्लड शुगर कंट्रोल करने में मदद मिलती है, साथ ही वजन घटाने में भी यह सहायक है। लेकिन टाइम्स ऑफ इंडिया की एक रिपोर्ट के मुताबिक क्लीवलैंड क्लिनिक की स्टडी में दावा किया गया है कि आर्टिफिशियल स्वीटनर का इस्तेमाल लंबे समय के जोखिम पैदा कर सकता है। इससे हार्ट अटैक का खतरा भी बढ़ सकता है। मुद्दा क्यों है अहम? भारत जैसे देश में डायबीटीज के मरीजों की तादाद इतनी है कि इसे दुनिया की शुगर कैपिटल कहा जाता है। बहुत से लोग आर्टिफिशियल स्वीटनर को सेहतमंद मानकर इसका इस्तेमाल करते हैं। नई स्टडी आंखें खोलने वाली है, क्योंकि एरिश्रिटोल, एरिथ्रिटॉल जैसे नामी स्वीटनर भारत समेत पूरी दुनिया क्या कहती है स्टडी नेचर में आसानी से मिलते हैं। मेडिसिन जर्नल में छपी स्टडी कहती है कि एरिश्रिटोल स्वीटनर का लंबे आर्टिफिशियल स्वीटनर के सेवन से क्या असर पड़ सकता है। कैसे बनता है एरिथ्रिटोल? यह आर्टिफिशियल स्वीटनर शुगर की तरह सत्तर प्रतिशत तक मीठा होता है। इसे मक्के के फर्मेंटेशन से तैयार किया जाता है। शरीर में जाने के बाद यूं तो ये पेशाब से बाहर निकलता है, लेकिन स्टडी में इसे क्लॉट के रिस्क से जोड़ा गया है। क्या कहते हैं डॉक्टर? फोर्टिस सी डॉक के चेयरमैन डॉक्टर अनूप मिश्रा कहते हैं कि हम हमेशा मरीजों को सलाह देते हैं कि वे सीमित मात्रा में ही आर्टिफिशियल स्वीटनर का इस्तेमाल करें, लेकिन इस स्टडी के बाद अब आर्टिफिशियल स्वीटनर न लेने की सलाह दी जाएगी। Heart specialist doctor Mohit Gupta कहते हैं कि स्टडी बताती है कि आर्टिफिशियल स्वीटनर का इस्तेमाल करने वालों में वजन विरोधाभासी तरीके से बढ़ता है और मेटाबॉलिक सिंड्रोम डेवलप होने का खतरा होता है। यूं तो किसी चीज़ से नुकसान इस पर तय होता है कि वह चीज़ किस मात्रा में इस्तेमाल की जा रही है, लेकिन कभी-कभी मामूली खपत भी किसी व्यक्ति को जोखिम में डाल सकती। समय तक इस्तेमाल करने से हार्ट अटैक और स्ट्रोक का खतरा बढ़ जाता है। अमेरिका और यूरोप में चार हज़ार लोगों पर रिसर्च के बाद यह नतीजा निकला है। एरिथ्रिटोल कैसे खतरनाक? शून्य रिसर्चों ने बताया कि एरिथ्रिटोल शरीर के अंदर खून में पाए जाने वाले प्लेटलेट्स को एक्टिवेट करता है और खून में थक्के बनाता है। एरिश्रिटोल जैसे स्वीटनर हाल के वर्षों में केएमडी और चेयरमैन शोध के लेखक काफ़ी पॉपुलर हुए हैं, लेकिन इस दिशा में और गहराई से रिसर्च की जरूरत है। क्लीवलैंड क्लिनिक में रिसर्च इंस्टीट्यूट स्टैनली हेजन ने कहा, ये समझना जरूरी है कि चीनी की जगह इस।